Hello friends, welcome to GK study. तो देखिए, जब भी आप किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आता है, ठीक है, आजकल तो आता ही होगा दो तीन सालों से कि जो भी हम एग्जाम फिलअप कर रहे हैं उसका जो एग्जाम प्रोसेस है वो किसी ना किसी तरीके से जो है वो कंप्लीट हो जाए, उसमें किसी तरीके का डिले ना हो। क्योंकि दो एक सालों से जो भी वैकेंसीज आती है तो एक साल तो आपको मिनिमम लग ही जाता है उस एग्जाम को, प्रोसेस को कंप्लीट करने में। कभी रिटर्न होता है तो आपका टाइपिंग नहीं होती है या फिर रिजल्ट नहीं आता है, डॉक्यूमेंटेशन पहले जब थी तो वो नहीं होती थी, तो ऐसे ऐसे करके जो है वो बच्चे कंफ्यूज हो जाते थे और आधे में ही लटक जाते थे कि भाई ये पूरा होगा कि नहीं होगा। आठ सौ सत्रह को तो आपने देख ही लिया है कि वो तो चलो केस चला हुआ है उसके ऊपर, और हाल ही में ही सरकार ने उसके रिगार्डिंग अपना पक्ष रखा है, क्योंकि ये बोला गया था बीस जनवरी तक उसको सॉल्व कर देंगे, बट वो हुआ नहीं है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आप सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हो या जेओ की तैयारी कर रहे हो, तो आप क्या सोचोगे कि भाई अब सब इंस्पेक्टर की भर्ती है, जब भी एग्जाम डेट अनाउंस हो उसके बाद जो है वो प्रोसेस जल्द से जल्द पूरा हो जाए। ठीक है, तो इसके रिगार्डिंग जो है वो Himachal Pradesh सरकार ने नया डिसीजन लिया है, उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। और इससे पहले मैंने आपको बताया था कि इस साल जो है वो ट्वेंटी थाउजेंड वैकेंसीज आएगी अलग अलग डिपार्टमेंट में, एक लाख वैकेंसीज टोटल आएगी, जो कि पांच साल में डिवाइड की गई है, जो कि सब कमेटी बनी थी रोजगार के लिए, उसमें बताया गया है कि ट्वेंटी थाउजेंड वैकेंसीज आपकी पहले साल में आएगी। और ये भी बोला गया था पहले, उससे पहले मैंने आपको वीडियो में डिस्कस करके बताया था कि एग्जाम पैटर्न Himachal Pradesh में जो है वो पूरी तरीके से चेंज हो सकता है, क्योंकि hpssc पर गवर्नमेंट ने बोला है कि प्रॉपर तरीके से उसने वर्क नहीं किया है, तो एग्जाम पैटर्न उसकी स्टेजेस वगैरह चेंजेस हो सकती है। अब इस पर भी कुछ स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि भाई इससे हमारा नुकसान जो है वो हो सकता है। देखिए, एग्जाम पैटर्न चेंज हो रहा है, आपका एग्जाम कंटेंट चेंज नहीं हो रहा है, HP GK भी वही पूछी जाएगी आपसे, इंडियन जीके भी वही पूछी जाएगी, हिंदी इंग्लिश वगैरह जो भी सब्जेक्ट थे वही आपसे पूछे जाएंगे, बट जो नंबर ऑफ क्वेश्चन है वो इधर उधर हो सकते हैं कि दो सौ पूछे जाते हैं तो सौ पूछे जाएंगे, या फिर जो भी आपका गवर्नमेंट के द्वारा जो है वो इसके लिए जो भी डिसीजन लिया जाएगा। उसके अलावा जो स्टेजेस है एग्जाम की वो चेंज हो सकती है कि इतनी स्टेजेस में आपका कौन सा एग्जाम कितनी स्टेजेस में जो है वो होने वाला है, तो ये आपको आने वाले समय में पता लगेगा। बट जो यहां पर डिसीजन लिया है उसको एक बार हम यहां पर डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, छह माह में नौकरी की गारंटी जो है वो आपको सुक्खू सरकार देने वाली है, और इसके लिए जो है वो एक भर्ती विधान बनने जा रहा है, ठीक है, मतलब बनाया जा रहा है। और इसमें जो है वो कार्मिक, श्रम और विधि विभाग, इन तीन को विभाग को मिलाकर जो है वो आपका भर्ती विधान बनाया जाएगा, जो कि छह माह में नौकरी जो है वो कंप्लीट करके आपको देंगे। किस तरीके से कि सिक्स मंथ्स के अंदर आपका जो है वो कंप्लीट प्रोसेस होगा, आवेदन से लेकर, यानी कि मान लीजिए जनवरी में आपका आवेदन निकला है, आपने जो है वो नोटिफिकेशन आउट हुआ है, तो वहां से लेकर सिक्स मंथ्स के अंदर जो है वो आपकी, मतलब छठे मंथ से पहले, छठे मंथ के अंदर आपकी जो है वो अपॉइंटमेंट हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल आपने जेओ का एग्जाम भरा, तो जेओ का आपने अप्लाई किया, उसके बाद आपने रिटर्न एग्जामिनेशन दिया, आपकी रिटर्न में सिलेक्शन हुई, उसके बाद रिजल्ट आया, रिजल्ट के बाद आपकी टाइपिंग टेस्ट हुआ, और अगर कोई फर्दर स्टेप होता है, ठीक है, अगर वैसे तो डॉक्यूमेंटेशन खत्म हो चुकी है, बट अगर फिर से शुरू होती है, कुछ भी स्टेप अगर दोबारा इंक्लूड किया जाता है या फिर इतने ही रहने दिया जाता है, तो वो सारा आपको जो है वो अपॉइंटमेंट तक छह महीने के अंदर जो है वो कंप्लीट किया जाएगा, ताकि बच्चों को जो है वो ज्यादा वेट करने की जरूरत ना पड़े और एक एक साल आपको लटकना ना पड़े।
क्या होता है कई बार कि कुछ बच्चे थोड़े नंबरों से रह जाते हैं तो उनको आगे तैयारी करने का भी मौका नहीं मिलता, वो पीछे ही जो है वो अटके रह जाते हैं कि जब तक इसका जो है वो कंप्लीट नहीं रिजल्ट आ जाता है तब तक वो डाउट में जो है वो बने रहते हैं। ठीक है, तो यहां पर देख सकते हैं आप, हिमाचल में सुखविंदर सिंह सुक्खू की सरकार छह माह के भीतर आवेदन से लेकर नियुक्ति तक की प्रक्रिया जो है वो पूरी कर नौकरी देने की गारंटी देगी और इसके लिए एक भर्ती विधान जो है वो बनाया जा रहा है, जिसमें कार्मिक, श्रम और विधि विभाग को जो है वो मिलाया गया है और सिक्स मंथ्स के अंदर आपका जो है वो न्यू एग्जाम पैटर्न भी आपका नया होगा और छह महीने के अंदर आपकी एग्जाम प्रक्रिया जो है वो पूरी कर दी जाएगी। अब ये छह महीना एक चीज याद रखिएगा, इस छह महीने में सिलेक्शन उसकी होगी जो पहले से ही पढ़ता होगा। अगर आप ये सोचोगे कि मैं बिल्कुल नया हूं और छह महीने के अंदर एग्जाम निकाल दूंगा तो कई बार ये जो है वो टफ हो जाएगा, क्योंकि बहुत जल्दी रिजल्ट आएंगे, फिर बहुत जल्दी आपके आगे के प्रोसेस होंगे। उसके साथ साथ मैंने आपको ये भी बताया था कि इकतीस जनवरी को जो है वो आज रिपोर्ट सबमिट होनी थी HPSSC के ऊपर फाइनल, तो बहुत जल्दी हमीरपुर चयन आयोग के ऊपर भी फैसला लिया जाएगा कि इसको बहाल किया जाएगा या फिर इसको रिप्लेस किया जाएगा, क्योंकि घुमा फिरा के तो एग्जाम तो जो है वो किसी ना किसी के माध्यम से कंडक्ट करवाए जाएंगे। तो आने वाले एग्जाम जो भी कंडक्ट होंगे वो बहुत, इसके लिए आने वाले एग्जाम को कंडक्ट करवाने के लिए बहुत जल्दी आपका हमीरपुर चयन आयोग के ऊपर फैसला लिया जाएगा। अब ये छह मंथ का प्रोसेस भी तभी अच्छे से फॉलो होगा अगर कोई भी पेपर जो है वो लीक ना हो। तो मेन जो फोकस रखने वाली बात है वो इसके ऊपर है कि कोई भी पेपर लीक ना हो, क्योंकि अभी भी चार सौ पेपर जो है वो पूर्व सचिव के घर से मिले, जबकि डिपार्टमेंट से बाहर कोई भी पेपर नहीं ले जा सकते। तो ये चार सौ वैकेंसीज जो पहले हुई है इनमें बहुत सारे बच्चों ने आवेदन किया होगा और ना जाने किस जिनकी सिलेक्शन होनी भी थी उनकी भी सिलेक्शन जो है वो यहां पर नहीं होगी। तो मेन फोकस करने वाली चीज ये है कि पेपर लीक ना हो। उसके बाद अगर छह महीने में प्रोसेस पूरा होता है तो ये स्टूडेंट्स के लिए अच्छी बात है, ठीक है। और HPSSC का जो है वो पूरा पैटर्न अच्छे से चेंज हो, नया पैटर्न आए, बहुत सारे स्टूडेंट इसके फेवर में है, कुछ इसके फेवर में नहीं है कि पैटर्न नहीं चेंज होना चाहिए। वो सारी चीजें जो है वो आपको आने वाले समय में जो है वो पता लग जाएगी। कोई भी इससे रिलेटेड अपडेट होगी आपके साथ जरूर शेयर की जाएगी, क्योंकि आप लोग भी इसी जो है वो तैयारी करते हो। और सबसे पहले देखिए, मैं आपको अभी भी बता देता हूँ कि जो पेपर रद्द हुए थे नौ सौ पैंसठ वगैरह और जो दूसरे हुए थे उनकी तैयारी आप रखिएगा, क्योंकि जैसे ही हमीरपुर के ऊपर जो भी डिसीजन लिया जाएगा सबसे पहले जो रद्द पेपर हुए थे उनको करवाया जाएगा। एसआई वगैरह आपका जो है वो बाद में होगा, क्योंकि इनके एग्जाम डेट पहले अनाउंस नहीं हुई थी, बट जिनको रद्द किया गया था उनको सबसे पहले कंडक्ट करवाया जाएगा और उसके बाद जो है वो थोड़े से टाइम बाद आपकी जो है वो अगली डेट्स भी अनाउंस कर दी जाएगी। तो ये डिसीजन फिलहाल के लिए लिया गया है। बाकी ये छह मंथ के ऊपर आपका क्या विचार है कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।